आगे बढ़ने से पहले हमारी आपसे प्रार्थना है आप डेटा एंट्री ऑपरेटर यानी बावू बनना चाहते हैं या अकाउंटेंट आप टेली का अधूरा ग्यान प्राप्त करना चाहते हैं या उसके विद्वान बनना चाहते हैं यदि आप accountant या विद्वान बनना चाहते हैं तो हमारा आपसे निवेधन है इस वीडियो सिरीज की सभी वीडियोस को एक एक करके क्रमानुसार ही देखें वीडियोस को क्रमा अनुसार देखने के दो तरीके हैं पहला है हमारी वेबसाइट द्वारा और दूसरा हमारे यूट्यूब चैनल की प्लेलिस्ट द्वारा टेली के इस वीडियो सिरीज के आज के अधाय में आप जानेंगे बैलन्स शीट क्या है और ट्राइल बैलन्स के आधार पर उसे कैसे बनाया जाता है इससे पहले वाली वीडियो में आपने देखा कि ट्रेडिंग एंड प्रॉफिट और लॉस अकाउंट क्या होता है और Trial Balance Sheet के आधार पर उन्हें कैसे बनाया जाता है अब आगे बढ़ते हैं देखें, Trial Balance Sheet में से जो खाते उठाकर हम Trading and Profit and Loss Account में ले गए हैं वे सभी खाते सवाप्त हो गए हैं और अब हमारे पास सिर्फ Assets और Liabilities के खाते बचे हैं इनका हमने एक नया Trial Balance बना लिया है आईए अब हम Trial Balance से एक एक करके सभी खातों के Balance Balance Sheet में लिख लेते हैं पर उससे पहले हम Balance Sheet की परिभाशा भी देख लेते हैं Balance Sheet एक निश्चित तारीख को तयार किया जाने वाला ऐसा statement है जिसमें एक और व्यावसाई की पूंजी यानि Capital और दाइत्वों यानि Liabilities को तथा दूसरी और संपत्तियों यानि Assets को एक निश्चित प्रारूप और क्रम में दर्शाया जाता है इसे प्रायव वर्ष समाप्ति पर बनाया जाता है आये हम इसके कुछ मुख्य बातें समझ लेते हैं अभी तक हम जहां भी काम कर रहे थे वहां डेविट और क्रेडिट ऊपर लिखा होता था पर बैलेंशीट में इस तरह नहीं लिखा जाता है इसमें लेप्ट साइड में लैबिलिटीज के सभी खाते और राइट साइड में असेट के सभी खाते एक निश्यत क्रम में लिखे जाते हैं आये अब हम ट्रायल बैलेंस से एक एक करके सभी खातों के बैलेंस बैलेंस शीट में लिख लेते हैं झाल झाल ये देखिए हमने ट्राइल विलेंस से सभी ख्यटों के बैलन्स ले लिये हैं, आईए अब चित्था यानी बैलेंशीट देख लेते हैं, इस बैलेंशीट से हमें अपनी पूरी आर्थिक इस्तिती की जानकारी प्राप्त हो रही है, जैसे हम्हें किसी क्या देना हैं, कि से क् करमान में हमारी पूंजी बढ़कर या घटकर अब कितनी है। टैली में अब ना तो हमें खातों को क्रमानुसा लिखना होता है और ना ही बैलेंशीट बनानी होती है। टैली ये काम अपनियाप करके हमें दे दिता है। इस वीडियो सीरीज के प्रारंब से लेकर अभी तक की वीडियो में हम ये देखा कि मैनुवल अकाउंटिंग किस तरह होती थी और अब टैली ने उसे कितना असान कर दिया है। साल बर टैली में सिर्फ वाउचर एंट्री करो और साल के आखिर में ट्रेडिंग और प्रॉफिट और लॉस से संबंधित कुछ एंट्रीज करो शेश सभी काम अपने आप हो जाते हैं। इसी के साथ टैली हमें वेबसाइक को अच्छे से चलाने के लिए अनेक रिपोर्ट्स भी प्रदान करती है। साथ ही टैली में ये सुथाब भी है कि हम जब चाहें तब हमारा प्रॉफिट और लॉस स्टेट्मेंट बनेशी देख सकते हैं। इस वीडियो के बाद वाली वीडियो से हम टैली में काम करना शुरू करेंगे।